दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में जिसका नाम है bhaktology, अंध भक्तों की शाखा, जहां पर हम लोग जम करके इन चड्डीधारी चिंटुओं की वाट लगाते हैं और साथ ही इनके सुप्रीम लीडर्स की खाट लगाने का काम करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहले दिल से आप लोगों को ईद की बहुत सारी मुबारकबाद देना चाहता हूं। आप दुनिया में जिस भी कोने में बैठे हो, दिल से मेरी दुआ है कि आपका आज का दिन और आने वाला समय बहुत ही अच्छा जाए। Coming back to the topic, जहां पर हम इस पूरे सेगमेंट में गोदी मीडिया को कई बार एक्सपोज करने का काम करते हैं, गोदी मीडिया के सामने लॉजिकल क्वेश्चंस रखने का काम करते हैं। आज हम बात करेंगे एक गोदी यूट्यूबर के बारे में। जी हाँ, जब गोदी मीडिया के बारे में आप सोचते हैं सबसे पहले दिमाग में कौन से नाम आते हैं? सबसे पहले अंजना मोदी, सॉरी कश्यप, या फिर रूबिका भाई, या फिर सुशांत सिन्हा, या फिर तिहाड़ चौधरी, इस टाइप के नाम आपके जहन में आते हैं। लेकिन जब भी गोदी यूट्यूबर्स की बात होती है तो सबसे पहले एक जहन में नाम आता है जो कि है gaurav taneja या फिर FlyingBeast, जिसको कि पूरे सोशल मीडिया पे कहा जाता है। FlyingBeast जो है इसने फिर से एक बार बहुत बड़ा रायता फैला दिया, उसी के बारे में आज हम बात करेंगे और इसको एक्सपोज करने का भी काम करेंगे। थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड देना चाहता हूं, जो लोग नहीं जानते उनको बता देना चाहता हूं। FlyingBeast जो है ये बहुत बड़ा यूट्यूबर है, बहुत बड़ा सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, जिसके यूट्यूब के ऊपर सात मिलियन के आसपास सब्सक्राइबर्स हैं। इनफैक्ट Instagram के ऊपर मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं और Twitter की अगर बात करी जाए वहां पर भी इस आदमी के मिलियंस में इस टाइम पर सब्सक्राइबर हैं। इसके साथ ये आदमी एक बहुत बड़ा चड्डीधारी चिंटू है, इसलिए भी आज हम इसकी पूरी तरीके से यहां पर वाट लगाने वाले हैं। इतना बड़ा चड्डीधारी चिंटू है कि ये दिवाली पे जब पटाखों के ऊपर बैन की बात होती है तो बहुत हल्ला मचाने का काम करता है, लगातार प्रोपेगेंडा को फैलाने का काम करता है, नूपुर शर्मा जैसे लोगों को सपोर्ट करने का काम करता है। और जब सुप्रीम कोर्ट नूपुर शर्मा को फटकार लगाने का काम करते है तो सुप्रीम कोर्ट को के ऊपर ही ये भौंकने का काम करता है। ये कहता है कि भाई आज जो है इंडियन जुडिशरी के लिए एक बहुत ही ज्यादा डार्क डे है। ये सब ये खुद ट्वीट करने का काम करता है। हुआ क्या, इस आदमी का कल जन्मदिन था। अब इसका जन्मदिन था ये बड़ी बात नहीं है, लेकिन जन्मदिन के दिन ये अरेस्ट हो गया, ये अपने आप में बड़ी बात है। जी हाँ, ये नरेंद्र मोदी का बहुत बड़ा भक्त, योगी आदित्यनाथ की तारीफ करने वाला आदमी, इसको इसके जन्मदिन वाले दिन नोएडा पुलिस ने अरेस्ट करने का काम कर दिया। आपको बताना चाहता हूं कि इसकी वाइफ ने एक दिन पहले लोगों को इनवाइट करने का काम किया था और ये कहा था Instagram पे जाकर के बार बार स्टोरीज डाल करके लोगों को इनवाइट किया था। ये कहा था कि हम एक मीटअप कर रहे हैं और gaurav taneja के लिए एक सरप्राइज मीटअप होने वाला है। तो यहां पर यह पूरा का पूरा आइडिया था, लेकिन ट्विस्ट क्या था ये आपको बताता हूं। इस इसकी वाइफ ने यह कहा कि भाई gaurav taneja का बर्थडे है और मैं उसको सरप्राइज करना चाहती हूं। आपकी स्क्रीन पर इस टाइम पर एक वीडियो भी चल रही होगी जहां पर इन्होंने इन्वाइट किया और ये कहा कि प्लीज gaurav taneja को टैग मत करना क्योंकि उनके लिए ये सारी चीजें एक सरप्राइज होने वाला है। सबसे पहली बात, ये बात अपने आप में काफी अनबिलीवेबल है कि gaurav taneja, वो आदमी जो कि सोशल मीडिया के ऊपर उठता बैठता सोता हगता भी सोशल मीडिया पर है, उस आदमी को पता ही नहीं चला कि उसकी वाइफ इतना बड़ा सरप्राइज प्लान कर रही है। इसकी वाइफ ने यहां पर साथ में यह भी बोला कि मैंने गौरव का फोन जो है, अकाउंट जो है उसको हैक कर लिया, इसलिए उसको पता नहीं चलेगा कि मैं स्टोरी डालने का काम कर रही हूं।
इतने बड़े सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर का अकाउंट हैक हो जाएगा और उसको पता नहीं चलेगा। आखिरकार ये जनता को कितना बड़ा बेवकूफ समझते हैं। तो इन्होंने एक वीडियो डाली जो कि मैं आपको दिखाना भी चाहता हूँ, सीरीज ऑफ वीडियो है जहां पर ये कह रही हैं कि भाई थोड़ी देर में हम पहुंचने वाले हैं, मैं तैयार होने जा रही हूं। लेकिन उसके बाद हुआ क्या वो भी आपको दिखाऊंगा, पहले इस वीडियो को देखिए।
बस चाय रेडी हो रही है, इसके बाद मैं रेडी होने वाली हूँ। डेढ़ बजे मिलते हैं for the big celebration. Will meet you soon, bye bye.
Ritu Rathee पहुंची, gaurav taneja भी पहुंचे, बहुत बड़ा मीटअप भी हुआ, मीटअप में हजारों लोग भी आए, लेकिन उसके बाद gaurav taneja को अरेस्ट कर लिया गया। क्यों? कहानी में असली ट्विस्ट आपको बताना चाहूंगा कि जिस टाइम पर ये मीटअप प्लान किया गया उस टाइम पर नोएडा के अंदर सेक्शन 144 लगा हुआ था। आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाना चाहूंगा इंडिया डॉट कॉम के माध्यम से section 144 impose in Gautam Buddh Nagar till August 31, यानी कि अगस्त 31 तक सेक्शन 144 इंपोज हुआ हुआ है गौतम बुद्ध नगर के अंदर। इस पूरे आर्टिकल की डेट भी आपको दिखा देता हूं, नीचे जरा देखिए 2 जुलाई 2022, यानी कि कुछ ही दिन पहले सेक्शन 144 लगाया गया था, इसलिए क्योंकि नोएडा के अंदर जो कोविड 19 के केसेस है वो बढ़ रहे थे और कुछ त्योहार भी सामने आने वाले थे, जैसे कि आज ईद और आने वाले दिनों में कांवड़ यात्रा, इसको देखते हुए सेक्शन 144 लगाया गया था। और ये बात काफी ज्यादा पहले से वेल इन एडवांस सब लोगों को पता थी, लेकिन उसके बावजूद भी इस मीटअप को प्लान किया गया। अब कोई आम आदमी हो तो शायद उसको इस बात का ना पता हो, लेकिन आपको यह भी बता देना चाहता हूं कि gaurav taneja जो है ये लॉ के एक स्टूडेंट है और लॉ की काफी ज्यादा इनको जानकारी है। इनफैक्ट इनकी हॉबी बन चुकी है लोगों के ऊपर इस टाइम पर केसेस करना। थोड़े दिन पहले इन्होंने एक पत्रकार के ऊपर भी केस किया था हाईकोर्ट के अंदर, वहां पर भी इनकी पूरी तरीके से बेइज्जती हो गई थी। उससे थोड़े दिन पहले इन्होंने एक एयरलाइंस कंपनी के ऊपर भी केस करने का काम किया था और ये लॉ की काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन यहां पर रखते हैं। अगर ऐसे आदमी को सेक्शन 144 के बारे में पहले से नहीं पता था तो ये अपने आप में भाई बहुत बड़ी बात। और यहां पर पहला डाउट भी यहीं से क्रिएट होता है, अगर सेक्शन 144 इंपोज था, अगर आप अपने आप को एक लॉ का स्टूडेंट बोलते हो, इनफैक्ट आपने दो दिन पहले ट्वीट करके बताया था कि आपने लॉ का पहला सेमेस्टर सक्सेसफुली पास कर लिया है, तो क्या आपको इसकी इंफॉर्मेशन नहीं थी? क्या आपको इसके कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में पता नहीं था? और ये तमाशा gaurav taneja ने पहली बार नहीं करा। आपको बता देना चाहता हूं, ये आदमी इतना बड़ा तमाशेबाज है कि एक टाइम पर इसने एक व्लॉग बना के डाला था जहां पर इसने कहा था कि बहुत बड़ी फाइनेंशियल क्राइसिस आ गई है इसके ऊपर, अपनी अपनी बेटी की और अपनी बीवी की रोती हुई शक्ल इसने थंबनेल पे डाली थी और उसके 6-8 महीने बाद ही इसने बीएमडब्ल्यू जो कि 60-70 लाख की आती है वो खरीदने का काम किया। ऐसा हो सकता है? जरा खुद दिमाग लगा के बताओ। इसके अलावा भी ये आदमी व्लॉग्स के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाता है और क्लिक बेट, उसका तो ये आदमी सबसे बड़ा राजा है भाई। इस बात को और ज्यादा प्रूव करने के लिए मैं दो तस्वीरें आपको दिखाना चाहता हूं जो इस आदमी के अरेस्ट होने के बाद सामने है। सबसे पहले इस तस्वीर को देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर, जहां लिखा हुआ है flying beast arrested by Noida police, और इस पूरी फोटो में ही आदमी आपको पुलिस के साथ खड़ा हुआ नजर आ रहा है। सोचिए जरा एक बार, जिस आदमी को एक लॉ तोड़ने के लिए अरेस्ट किया गया हो, क्या वो इस तरीके से अपना फोटो सेशन कराने का काम करेगा? डेफिनेटली नहीं। ये फोटो इसलिए खिंचवाई गई थी जिससे कि पब्लिसिटी के लिए इन फोटोज को यूज किया जा सके बाद में। इसके अलावा एक और फोटो आपको दिखाना चाहता हूं जो कि सबसे बड़ा सवाल एटलीस्ट मेरे दिमाग में यहां पर खड़ा करती है, वो आपके सामने है, जहां पर gaurav taneja की फोटो खींची हुई है टेबल के दूसरी तरफ से। सोचिए, ये वो टेबल है जहां पर एक तरफ पुलिस वाले बैठते हैं और जो दूसरी तरफ है वहां पर ऑफेंडर्स बैठते हैं। gaurav taneja डेफिनेटली पुलिस वाला तो नहीं है, ऑफेंडर ही होगा यहां पर। ऐसे में इस फोटो को देखकर साफ पता चलता है कि ये फोटो जो है उस साइड से खींची गई है जहां पर पुलिस वाले बैठते हैं, यानी कि पुलिस वालों ने इस फोटो के खींचने का काम किया। साथ ही पिछली फोटो जो थी वहां पर भी पुलिस वाले क्लियरली खड़े हुए नजर आ रहे थे, यानी कि उस फोटो में भी पुलिस वालों का एक कॉन्सेंट जरूर कहीं ना कहीं रहा होगा। इन दोनों फोटोज को देखने के बाद ये शक और ज्यादा गहरा जाता है कि gaurav taneja अरेस्ट हुआ नहीं था, ये पूरा का पूरा प्री प्लान्ड एक स्टेज ड्रामा था यहाँ पे। अब कुछ लोग पूछेंगे gaurav taneja आखिरकार इस तरीके का ड्रामा क्यों करेगा, उसके दो रीजंस हो सकते हैं जो कि मैं आगे चल के आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जरा आपको सोशल मीडिया पे इसके रिएक्शंस दिखा देना चाहता हूं। भाई लोगों ने ऐसी मौज ली इस पूरे मैटर के ऊपर कि मैं आपको बता नहीं सकता। जरा देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर कि क्या क्या इसके रिस्पॉन्स निकल के आए। सबसे पहले Twitter के ऊपर, Twitter के ऊपर लोग ये शेयर कर रहे हैं फोटोज और साथ में लिख रहे हैं कि लॉकअप व्लॉग कमिंग सून, यानी कि लोग इसके जो अपने व्यूअर्स हैं वो भी इसकी चालों को अब समझ चुके हैं और ये बात जानते हैं कि कहीं ना कहीं ये भी पब्लिसिटी स्टंट ही एक होने वाला है। इसके अलावा आपको दिखाना चाहता हूं कि सोशल मीडिया पे लोगों ने किस तरीके से इस पूरे मैटर के चटकारे लिए आपकी स्क्रीन पर रखना चाहता हूं। जब ये न्यूज निकल कर आई एनडीटीवी के माध्यम से, उसके कमेंट सेक्शन में लोगों ने क्या क्या कमेंट करने का काम किया। सबसे पहले यश चेतन लिखते हैं बर्थडे बम्स क्वेश्चन मार्क, यानी कि पुलिस ने अरेस्ट किया था तो बर्थडे बम्स मिले कि नहीं मिले। उसके बाद नीचे कोई दूसरा बंदा लिखता है Krish Gupta, birthday gift by his wife. जो लोग शादीशुदा हैं वो इस जोक को डेफिनेटली समझ जाएंगे। अगले कमेंट में लिखा हुआ आता है कि यादगार बर्थडे। और सबसे अच्छा कमेंट मुझे ये लगा आपकी स्क्रीन के ऊपर जिस टाइम पर रख रहा हूं, अब इसका नाम है gaurav taneja, gaurav taneja इसका नाम है और gaurav taneja इस आदमी ने कमेंट करने का काम किया जो कि अपने आप में काफी ज्यादा क्रिएटिव है। दिखाना चाहता हूं कि यूट्यूबर्स के बीच में आजकल ये काफी ज्यादा ट्रेंड कर रही है ये चीज कि हमारे को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है या फिर हमने मीटअप करा और वहां पर पुलिस एकदम से आ गई। ये भी आपको दिखाना चाहता हूं, जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए। ये एक और आपको दिखा रहा हूं ट्वीट के माध्यम से, अर्जुली व्लॉग्स जो है इन्होंने थोड़े दिन पहले इसका व्लॉग बनाने का काम किया था, जहां पर इस, इन्होंने लिखा था कि finally FIR got registered after ten days, thank you guys. और ये आदमी जो है अर्जुली व्लॉग्स वाला जो बंदा आपको नजर आ रहा है, ये जेल भी गया था एक दिन के लिए। इनका मैटर कुछ और था, उस मैटर की सच्चाइयां कुछ और थी, लेकिन इसका व्लॉग इन्होंने बनाने का काम किया था। उसके अलावा आपको दिखा देना चाहता हूं मिस्टर इंडियन हैकर, बहुत बड़े यूट्यूबर हैं और इन्होंने भी एक मीटअप करने का काम किया था, जहां पर इन्होंने लिखा हुआ है कि मीटअप गॉन रॉन्ग, पुलिस ने पकड़ लिया। हालांकि पुलिस ने इनको बचाने का काम किया था, लेकिन इन्होंने थंबनेल में ये लिखने का काम किया। उसके अलावा एक और बहुत बड़े, बहुत ज्यादा बड़े यूट्यूबर हैं जिनका नाम है एलवीश यादव, इन्होंने भी एक मीटअप किया था जिसपे इन्होंने लिखा हुआ है जयपुर मीटअप और नीचे लिखा हुआ है आर्मी आ गई। वाह, एक से बड़े एक। मतलब ये यूट्यूबर्स के बीच में आज की डेट में एक ट्रेंड चल रहा है कि अपने आप को अरेस्ट होते हुए दिखाओ या फिर मीटअप करो और वहां पर पुलिस आ जाए। उसी ट्रेंड का भी एक हिस्सा हो सकता है flying beast का ये पूरा का पूरा स्टंट। इसी का दोस्तों दूसरा सिनेरियो ये भी हो सकता है कि gaurav taneja जो कि भारतीय जनता पार्टी के काफी ज्यादा करीब अपने आप को दिखाने की कोशिश करते हैं या फिर क्लियरली ये दिखाते हैं कि वो भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से कितना मेल रखते हैं, हो सकता है कि आने वाले समय में वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन भी करने का काम करो, उसी के लिए वो कहीं ना कहीं सॉइल टेस्ट करने का काम कर रहे हो, ये लोगों को इनविटेशन देकर के चेक कर रहे हो कि लोग आते भी हैं या नहीं आते हैं, या फिर अगर वो इनवाइट करते हैं तो आखिरकार ऑन ग्राउंड कितने सारे लोग आते हैं, ये चेक करने का काम भी कर सकते हैं यहाँ पर gaurav taneja. ऐसे में gaurav taneja जो है भारतीय जनता पार्टी के लिए परफेक्ट मिक्स भी बन चुके हैं। भाई सबसे पहले तो ये प्रोपेगेंडा फैलाने का काम करता है, उसके बाद ये भीड़ को इकट्ठा करने का काम करता है, उसके बाद सबसे बड़ी चीज ये लॉज को तोड़ने का काम करता है और एंड में ये इस टाइम पर जेल भी होकर के आ चुका है। तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए पूरी तरीके से परफेक्ट हो चुका है। लेकिन ब्लॉगिंग के लिए ये लोग क्या-क्या करते हैं और किस तरीके से जनता को मैनिपुलेट करने का काम करते हैं, यही सब चीजें आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा था इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो नीचे दिए लाइक के बटन को, Subscribe के बटन को, बेल आइकन को जरूर दबाइए। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा हो तो नीचे दिए ज्वाइन के बटन को जरूर दबाइए। आपके ज्वाइन के बटन को दबाने से इस चैनल को और मजबूती मिलेगी। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।